प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर देवाराम आज आपको अर्थशास्त्र की अध्ययन पद्धतियों के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो कि अर्थशास्त्र के अध्ययन पद्धतियों का दूसरा भाग है। इसके अंतर्गत स्थैतिक एवं प्रावेगिक विश्लेषण के बारे में हम विस्तार से व्याख्या करेंगे, विस्तार से जानेंगे। इससे पूर्व के व्याख्यानों में मैंने आपको अर्थशास्त्र के इतिहास, अर्थ, परिभाषा, विषय क्षेत्र और प्रकृति के बारे में बताया और साथ ही अर्थशास्त्र के अध्ययन पद्धतियों के अंतर्गत पहले भाग में मैंने निगमन विधि और आगमन विधि के बारे में आपको जानकारी दी थी। इस व्याख्यान में मैं आपको बताने जा रहा हूँ स्थैतिक एवं प्रावेगिक विश्लेषण के बारे में। ज्ञान विज्ञान की कोई भी शाखा हो, सभी शाखाओं को अपने अध्ययन हेतु, अपने नियमों और सिद्धांतों को प्रतिपादन हेतु कुछ निश्चित विधियों का सहारा लेना पड़ता है। इनमें से दो विधियाँ ये भी बहुत महत्वपूर्ण हैं, स्थैतिक तथा प्रावेगिक विधि। इन विधियों का सर्वप्रथम उपयोग फ्रांसीसी समाजशास्त्री ऑगस्ट कॉम्ते ने किया था। उन्होंने स्टेटिक व डायनेमिक शब्दों का प्रयोग किया था। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में सबसे पहले इन शब्दों का प्रयोग J S Mill, John Stuart Mill ने किया। यद्यपि इन शब्द, इन दोनों शब्दों का बाद में काफ़ी विवाद भी रहा, लेकिन बीसवीं सदी तक आते आते Ragnar Frisch, Tinbergen, Samuelson, Haberler जैसे अर्थशास्त्रियों ने इन शब्दों का प्रयोग ही नहीं किया, बल्कि अर्थशास्त्र में इन विधियों को बहुत ही नए रूप से प्रस्तुत किया और अपने अपने ढंग से इनको परिभाषित किया। स्थैतिक विश्लेषण और गत्यात्मक विश्लेषण अर्थशास्त्र के अध्ययन क्षेत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। स्थैतिक विश्लेषण के बारे में हम विस्तृत से अध्ययन करते हैं तो सबसे पहले हमें ये जानना आवश्यक होता है कि इन शब्दों का उद्भव कैसे हुआ। स्थैतिक शब्द अंग्रेजी के static S T A T I C का हिंदी अनुवाद है और ये जो शब्द अंग्रेजी का स्टेटिक है यह ग्रीक भाषा के शब्द स्टेटिक यानी S T A T I K E से बना है, जिसका अर्थ होता है एक स्थान पर खड़ा होना या बिना हलचल की स्थिति। लेकिन जिस, जिसे हम ये कह सकते हैं कि सामान्यतः निष्क्रियता या फिर गतिहीन अवस्था है। लेकिन अर्थशास्त्र में इसका अभिप्राय कतई ये नहीं लगाया जा सकता कि अर्थव्यवस्था में गतिहीन है, गतिहीनता की स्थिति है या फिर निष्क्रियता की स्थिति है। अर्थशास्त्र में इसका अर्थ लगाया जाता है कि अर्थव्यवस्था में गति तो है, हलचल तो है, लेकिन गति की दर समान रहती है, अर्थात मूवमेंट तो है लेकिन रेट ऑफ मूवमेंट समान रहता है, स्थिर रहता है। पीगू ने बहुत बहुत ही सुंदर तरीके से इसको परिभाषित किया है। पीगू के शब्दों में इस प्रकार हम कह सकते हैं, जिन बूंदों से मिलकर झरना बनता है वे सदैव बदलती रहती है, किंतु झरने का स्वरूप वही बना रहता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जनसंख्या में कोई अधिक परिवर्तन नहीं होता, लेकिन जितनी संख्या में नए जन्म लेते हैं उतनी ही संख्या के लगभग मर भी जाते हैं, जिससे उपभोग के लिए मांग में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं होता है, इसलिए उत्पादन का स्तर भी वही रहता है। इस कारण तकनीकी मानवीय आवश्यकताएं, रुचियों में कोई बड़ा बदलाव नहीं आता है और जो कुछ भी उत्पादन किया जाता है वो सब कुछ वितरित हो जाता है, उपभोग कर लिया जाता है और नई वस्तुओं का उत्पादन चलता रहता है। स्थैतिक विश्लेषण अर्थशास्त्र के अध्ययन में अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि परंपरागत अर्थशास्त्र का एक बहुत बड़ा भाग इस पद्धति से ही निर्मित किया गया है। वह इसके अध्ययन से उन्हें समझना सरल भी हो जाता है तथा आर्थिक स्थिति को भली भांति समझने समझे बिना आर्थिक प्रावैगिकी को भी समझना मुश्किल होता है। इसलिए स्थैतिक विश्लेषण को समझना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आर्थिक स्थिति की विश्लेषण के दो रूप है, एक है स्थिरावस्था और दूसरा है तुलनात्मक स्थिति की। विद्यार्थी ये ध्यान रखें कि मूल रूप से दो विधियाँ हैं ये, स्थैतिक विश्लेषण और प्रावेगिक विश्लेषण। लेकिन स्थैतिक विश्लेषण के अंतर्गत दो तरह की विधियाँ, दो तरह की स्थितियाँ होती है, दो रूप होते हैं इसके। एक तो है स्थिरावस्था, दूसरा है तुलनात्मक स्थिति की। स्थिरावस्था के अंतर्गत एक समय विशेष के संतुलन अवस्था का विश्लेषण किया जाता है, जबकि तुलनात्मक स्थिति में विभिन्न समय बिंदुओं के तुलनात्मक विश्लेषण किया जाता है। अर्थशास्त्र में स्थिरावस्था व तुलनात्मक स्थिति को व्यष्टिगत तथा समष्टिगत संतुलन विश्लेषण के माध्यम से समझा जा सकता है। यद्यपि हम व्यष्टि अर्थशास्त्र को ज़्यादा महत्व दे रहे हैं, फिर भी हमें स्थिति को पूर्ण रूप से समझना है तो दोनों ही स्थितियों को हमें भली भांति समझना होगा। पहले हम लेते हैं व्यष्टिगत स्थिरावस्था विश्लेषण। एक आर्थिक मॉडल विभिन्न आर्थिक चरों या तत्वों के बीच पारस्परिक संबंधों को बताता है, जिसमें एक चर या तत्व अनेक चरों या तत्वों से प्रभावित हो सकता है या एक से अधिक चरों से संबंधित हो सकता है। इन आर्थिक चरों के मध्य संबंध से उत्पन्न परिस्थितियों का अध्ययन किया जा सकता है। एक समय विशेष पर आर्थिक चरों के संबंध से संतुलनावस्था व उसके परिणाम स्थिरावस्था संतुलन से बताए जा सकते हैं। व्यष्टिगत विश्लेषण में स्थिरावस्था संतुलन को एक उदाहरण द्वारा हम इस प्रकार समझ तक समझ सकते हैं कि एक समय बिंदु पर वस्तु की मांग व पूर्ति का संबंध कीमत का निर्धारण करती है। वस्तु की मांग व पूर्ति के संतुलन से कीमत का निर्धारण होता है और यह कीमत तब तक बनी रहती है जब तक कि मांग व पूर्ति में कोई परिवर्तन नहीं आता। अर्थात हम एक समय बिंदु की बात करते हैं और उस समय बिंदु पर व्यष्टिगत स्थिरावस्था के सबसे महत्व, सबसे श्रेष्ठ उदाहरण हम मांग और पूर्ति के माध्यम से कीमत के निर्धारण को समझ सकते हैं। इसको चित्र के द्वारा हम इस प्रकार समझ सकते हैं जो कि आपके सामने दिख रहा है। ओ यहाँ पे ओरिजिन पॉइंट है, मूल बिंदु है और इससे आधार की जो रेखा है वो एक्स अक्ष है, जहाँ पर वस्तु की मात्रा ली गई है जिसे हम क्यू कहते हैं, और जो वर्टिकल है यानी लंबवत अक्ष है वो वाई अक्ष है जिस पर हमने वस्तु की कीमत ली है जो कि पी कहला रही, कहलाती है। आ, चित्र के अंतर्गत डी डी मांग वक्र है, एस एस पूर्ति वक्र है। ये दोनों एक दूसरे को ई बिंदु पर काट रहे हैं जहां पे संतुलन की स्थिति है। यही स्थिरावस्था संतुलन को दर्शा रहा है। इस बिंदु पर जब हम इस बिंदु से एक्स अक्ष, एक्स अक्ष पर रेखा खींचते हैं और जहां ये मिलता है बिंदु उसे हम क्यू लिखेंगे और ये जो क्यू है ये हमें इस मांग पर पूर्ति की मात्रा को तय करना बताता है। अर्थात ओ क्यू मात्रा मांगी जा रही है और इस ओ क्यू मात्रा के लिए पी कीमत निर्धारित होती है जो कि संतुलन की स्थिति से वाई अक्ष पर रेखा खींचने के बिंदु से प्राप्त, मिलाने से प्राप्त बिंदु है। इसके बाद हम ले रहे हैं समष्टिगत स्थिरावस्था विश्लेषण। इसके अंतर्गत हम ये देखेंगे कि जो कीन्स ने कहा था y is equal to C plus S, अर्थात जो कुल आय है वो उपभोग और बचत का योग होती है। हम इसको यूं भी समझ सकते हैं कि जो कुछ भी हम कमाते हैं वो या तो उपभोग कर लिया जाता है और जो कुछ भी पीछे रहता है उसे हम बचत कहते हैं। और यदि हम उपभोग और बचत को जोड़ देते हैं तो हमारे पास में जो कुल मात्रा आएगी वही हमारी कुल आय होगी। इसे हम चित्र में इस प्रकार से देख सकते हैं जो कि दिखाया गया है। और दूसरी तरफ हम ये भी कहते हैं कि जो कुछ भी बचत की जाती है, अर्थात जो कुछ भी कमाया जाता है वह उपभोग और बचत में वितरित किया कर दिया जाता है, या यूँ कहिए कि उपभोग और बचत को जोड़ा जाए तो कुल आय प्राप्त हो जाती है, और जो बचत होती है वो पूरी की पूरी निवेश कर दी जाती है, अर्थात बचत को हम फिर से धन कमाने के लिए विनियोग के अंतर्गत लगा देते हैं। इसलिए S is equal to I अर्थात बचत और विनियोग दोनों बराबर होते हैं। तो जब विनियोग, बचत और विनियोग दोनों बराबर होते हैं तो हम यूँ भी लिख सकते हैं कि कुल आय बराबर कुल उपभोग प्लस कुल निवेश, अर्थात y is equal to C plus I. पहला जो समीकरण बना था y is equal to C plus S और दूसरा समीकरण है y is equal to C plus I. इसे हम इस चित्र के द्वारा समझ सकते हैं। चित्र में x अक्ष पर राष्ट्रीय आय है और रोजगार को भी दर्शाती है। Y अक्ष पर कुल उपभोग निवेश, जिसे हम मांग फलन भी कहते हैं, ये दर्शाया गया है। 45 डिग्री की जो रेखा है ये हमें दिखाती है y is equal to C plus I. उपभोग की रेखा यहाँ पर जीरो बिंदु यानी ओरिजिन पॉइंट से, मूल बिंदु से, शून्य से कुछ ऊपर से शुरू हो रही है। इसका मतलब ये है कि आय की रेखा जीरो से शुरू होती है, लेकिन उपभोग की रेखा जीरो से कुछ ऊपर से शुरू होगी, अर्थात जीरो आय पर भी उपभोग किया जाता है। यानी जिस समय आय बिल्कुल भी नहीं होती है तो पुरानी आय या उधार लेके या बचत से भी जिंदा रहने के लिए कुल कुछ उपभोग तो करना ही पड़ेगा। इसलिए उपभोग हमेशा ही जीरो के कुछ ऊपर से शुरुआत शुरू होता है। इस कारण से जो इस चित्र में दिखाया गया है जीरो से सी रेखा के आरंभ बिंदु, ये सी कहलाता है, और जो रेखा है ये सी है, यानी कि उपभोग रेखा है। इसके कुछ ऊपर सी प्लस आई रेखा है, अर्थात उपभोग और निवेश रेखा है। जो ये रेखा ई बिंदु पर y is equal to C plus I को काटती है, या दोनों इस ई बिंदु पर बराबर होते हैं, और यही संतुलन का बिंदु है, और ये राष्ट्रीय आय का द्योतक है। अर्थात इस ई बिंदु से जब हम एक्स अक्ष पर रेखा खींचते हैं तो कुल आय प्राप्त होती है, अर्थात राष्ट्रीय आय प्राप्त होती है। यही हमारा रोजगार का, कुल रोजगार का बिंदु भी होता है। अब हम आगे चलते हैं और स्थिति का दूसरा रूप यानी तुलनात्मक स्थिति के बारे में बात करेंगे। तुलनात्मक स्थिति के को भी हम व्यष्टिगत तुलनात्मक स्थिति स्थिति की और समष्टिगत तुलनात्मक स्थिति के रूप में समझेंगे।
पहले हम लेते हैं व्यष्टिगत तुलनात्मक स्थिति की। स्थिर अवस्था में हम, हमने देखा था कि एक समय बिंदु पर मांग और पूर्ति दोनों मिलकर कीमत और उत्पादन की मात्रा को निर्धारित करते हैं। जैसा कि हमने पहले पढ़ा कि स्थिति के अंतर्गत गतिहीनता की अवस्था नहीं होती है, लेकिन जो गति की स्थिति, गति की दर होती है वो समान रहती है। तो एक समय बिंदु पर जब हम देखते हैं तो डी डी एस एस को ई बिंदु पर काटता है, जो कि संतुलन स्थिति होती है। लेकिन एक निर्धारित समय अवधि के पश्चात या एक समय बिंदु के बाद दूसरे समय बिंदु को जब हम देखते हैं तो किन्हीं कारणों से मांग बढ़ती है। इस कारण से मांग वक्र ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो डी डी वक्र है वो पैरेलल ऊपर शिफ्ट हो जाता है और डी वन डी वन रेखा के रूप में प्रदर्शित होता है। तो ऐसे में जब हम चित्र में देखते हैं तो जो संतुलन का बिंदु था वह बिंदु ई से शिफ्ट हो जाता है ई वन पर, और यहाँ पर हमें कीमत नई नजर आती है जो P से P1 shift हो जाती है, तो साथ में सप्लाई भी Q से Q1 हो जाएगी। मैं विद्यार्थियों को ये फिर पुनः दोहराना चाहूँगा कि ये जो डी डी है ये मांग वक्र है और एस एस है ये पूर्ति वक्र है। एक वस्तु के मांग वक्र और एक वस्तु का पूर्ति वक्र इसमें दर्शाया गया है। यद्यपि जो विद्यार्थी अर्थशास्त्र के हैं वो ये जानते हैं कि डी डी वक्र ऊपर से नीचे दाईं ओर गिरता हुआ होता है, अर्थात बाएँ से नीचे दाईं ओर गिरता हुआ होता है, ऋणात्मक ढाल वाला होता है, क्योंकि अधिक कीमत पर किसी भी वस्तु की कम मात्राएँ मांगी जाती है, मांग मात्रा कम होती है और कम कीमत पर अधिक मांग होती है, अर्थात अधिक कीमत पर मांग मात्रा कम और कम कीमत पर मांग मात्रा अधिक। लेकिन इससे उल्टा जब कीमत कम होती है तो उत्पादक कम कीमत पर कम मात्रा बेचने के लिए तैयार होता है, लेकिन ज्यों-ज्यों कीमत बढ़ती है उत्पादक लाभ से प्रेरित होकर अधिक सप्लाई देने के लिए तैयार रहता है। इस कारण से एस एस वक्र नीचे से ऊपर की ओर बढ़ता हुआ होता है, जो कि धनात्मक ढाल वाला होता है। इस चित्र में हम देख सकते हैं, इन दोनों की तुलना कर सकते हैं, अर्थात ई और E1 की तुलना कर सकते हैं। पहले समय बिंदु पर संतुलन अवस्था ई बिंदु पर है और दूसरे समय बिंदु पर संतुलन अवस्था E1 बिंदु पर है।
अब हम चलते हैं समष्टिगत तुलनात्मक स्थिति के तरफ। इसमें हम ये देखेंगे कि किस प्रकार से पूर्व में संतुलन को हमने देखा था, वो अब किस प्रकार से आगे बढ़ रहा है। मैं आपको शब्दों में कुछ इस तरह से बता सकता हूँ। समष्टिगत आर्थिक चरों में परिवर्तन के फलस्वरूप प्राप्त होने वाले साम्य बिंदु का पूर्व में प्राप्त साम्य बिंदु के से तुलनात्मक विश्लेषण ही समष्टिगत आर्थिक तुलनात्मक स्थिति की है। अर्थात इस चित्र में हम उन्हीं चीज़ों को पुनः ले रहे हैं जो कि समष्टिगत स्थिरावस्था स्थिति के अंतर्गत ली थी। एक्स अक्ष पर हमने राष्ट्रीय आय ली है और वाई अक्ष पर हमने कुल उपभोग, कुल निवेश और यहाँ पे हमने एक और चीज जोड़ा है डेल्टा आई, अर्थात निवेश में होने वाली वृद्धि। इस चित्र के अनुसार हम देखें तो y is equal to C plus I पैंतालीस डिग्री की एक रेखा है जो कि जीरो से शुरू होकर ऊपर चढ़ती हुई है, धनात्मक ढाल वाली है। उपभोग जो रेखा है वो जीरो से कुछ ऊपर से शुरू होकर पहले की तरह ही आगे बढ़ती हुई होती है। जिस तरह से आय बढ़ती है साथ साथ उपभोग भी बढ़ता है, लेकिन उस अनुपात में नहीं बढ़ता जिस अनुपात में आय बढ़ती है। इसलिए यह रेखा C plus आई की तुलना में कम तेज गति से बढ़ती है, लेकिन C plus Y is equal to C plus रेखा जीरो से शुरू होती है और उपभोग की रेखा कुछ ऊपर से शुरू होती है, अर्थात जीरो आय पर भी कुछ उपभोग किया जाएगा इसलिए। और एक समय आता है जब ये दोनों रेखाएं समान होती है। आई रेखा जो निवेश की रेखा है वो सी आ, से जस्ट ऊपर से शुरू हो रही है। ये दोनों का जोड़ है सी प्लस आई, जो कि हमने पूर्व में भी देखा था। Y is equal to C plus I Rekha C plus I रेखा को ई बिंदु पर काटती है, जो कि स्थिर अवस्था के अंतर्गत हमने देखा था। तो पहले समय बिंदु पर ई बिंदु संतुलन का बिंदु है, जो कि वाई राष्ट्रीय आय का को दर्शा रहा है। लेकिन अब हम ये कह रहे हैं कि निवेश में वृद्धि की गई है, चाहे वो सरकार के द्वारा की गई है, चाहे वो इंड्यूस्ड है या फिर स्वतः निवेश है, चाहे वो ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट है या इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट है। अर्थात निवेश में वृद्धि होती है जो कि डेल्टा आई के रूप में दिखाई गई। डेल्टा का मतलब यहाँ पे चेंज होता है, वृद्धि हो सकती है, कमी भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पे वृद्धि है। अर्थात एक नई रेखा हमारे पास में आई है C plus I plus delta I, जो कि आई के ऊपर पैरेलल शिफ्ट है।
ये अगले समय बिंदु के लिए हम ये बताना चाह रहे हैं कि निवेश में वृद्धि होने पर संतुलन का बिंदु ई बिंदु से शिफ्ट होकर ई वन पर चला जाता है, जिससे राष्ट्रीय आय की ई जो वाई बिंदु था वो वाई वन हो जाता है। अर्थात ओ वाई वन की बजाय अब नया राष्ट्रीय आय का बिंदु होगा ओ वाई वन। इन दोनों के बीच में हम तुलना कर सकते हैं कि पूर्व समय बिंदु पर या पूर्व के संतुलन बिंदु पर राष्ट्रीय आय ओ वाई थी और अब ओ वाई वन हो गई, अर्थात इस बिंदु पर रोजगार की मात्रा भी बढ़ेगी। यानी कि निवेश में वृद्धि होने पर राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है और कुल रोजगार में भी वृद्धि होती है। निष्कर्ष रूप में हम ये कह सकते हैं कि स्थितिक आर्थिक विश्लेषण उस अवस्था का अध्ययन करता है जिसमें अर्थव्यवस्था में गति तो रहती है, लेकिन उस गति की दर समान रहती है। अर्थव्यवस्था तो चलती तो रहती है पर नियमित व क्रमिक क्रमिक रूप से। आर्थिक क्रियाओं में स्थिर अवस्था साम्य है पर अक्रमणता नहीं है। उत्पादन प्रक्रिया तो चलती रहती है पर उसकी मात्रा व साधनों की मात्रा स्थिर रहती है। ये साम्य की अंतिम स्थिति को प्रकट करती है। अब हम चलते हैं प्रावेगिकी की तरफ और ये जानते हैं कि प्रावेगिक आर्थिक विश्लेषण क्या बताता है। प्रावेगिक या गत्यात्मकता का अर्थ ही गतिशील होना है, अतः इसके अंतर्गत गतिमान, परिवर्तनशील व निरंतर चलने वाली अर्थव्यवस्था का अध्ययन किया जाता है। अर्थात यह परिवर्तनों की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ चेंजेस का अध्ययन करती है। अर्थव्यवस्था में होने वाले निरंतर परिवर्तन, उनके क्रम, भविष्य के अनुमान, उनकी सीमाएं, समय विलंबना प्रावेगिक आर्थिक विश्लेषण के मुख्य अंग है। जेबी क्लार्क के अनुसार प्रावेगिक अर्थशास्त्र में इन पांच प्रकार के परिवर्तनों को शामिल किया जाता है। जनसंख्या में वृद्धि, पूंजी में वृद्धि, उत्पादन साधनों व उत्पादन विधियों में परिवर्तन, औद्योगिक संगठनों के रूप में परिवर्तन एवं उपभोक्ता की आवश्यकताओं में परिवर्तन। अतः इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यह संतुलन के बजाय असंतुलनों का अध्ययन करता है, जिसमें तिथिकरण यानी डेटिंग, समय विलंबना यानी टाइम लेग को उचित स्थान दिया जाता है। मकड़जाल सिद्धांत, कोब वेब थ्योरम, व्यापार चक्र सिद्धांत, जनसंख्या वृद्धि नियम, ब्याज का सिद्धांत, निवेश के सिद्धांत इत्यादि प्रावेगिक विश्लेषण के आधार पर प्रतिपादित किए गए हैं। इसमें भी हम व्यष्टिगत तथा समष्टिगत दोनों ही तरीकों से प्रावेगिक आर्थिक विश्लेषण को समझेंगे। पहले हम लेते हैं व्यष्टिगत प्रावेगिक आर्थिक विश्लेषण। व्यष्टिगत आर्थिक चरों मांग व पूर्ति के साम्य से कीमत व मांग तथा पूर्ति की मात्रा का निर्धारण हो जाने के उपरांत किन्हीं कारणों से, जैसे जनसंख्या में वृद्धि, उपभोक्ताओं की आवश्यकता में वृद्धि इत्यादि, संतुलन बिगड़ जाता है तो उससे दो परिस्थितियाँ उत्पन्न हो सकती है। एक तो पुनः संतुलन की ओर लौटना और दूसरा पुराने साम्य से दूर चले जाना, चलते ही जाना, चलते ही जाना। इनको क्रमशः हम ये कह सकते हैं स्थिर मकड़ जाल तथा अस्थिर मकड़ जाल, stable cobweb and unstable cobweb. अर्थात जब हम कहते हैं कि संतुलन की स्थिति बिगड़ जाती है लेकिन पुनः संतुलन की तरफ लौटा जाता है तो उसे हम कहेंगे स्थिर मकड़ जाल। और दूसरा, जब पुराने साम्य से दूर चले जाते हैं, फिर चलते ही जाते हैं, दूर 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 चले जाते हैं, तो ये अस्थिर मकड़ जाल कहता है, कहलाता है। इन दोनों ही मकड़ जालों को यानी कॉब वेव को, आ, मकड़ जाल मतलब मकड़ी के जाल, जाले जैसे दिखते हैं, इसलिए इनको मकड़ जाल कहते हैं, कोब वेव। तो इनको हम चित्र के द्वारा समझ सकते हैं। पहले दो चित्र यहाँ पे आप देख सकते हैं। पहला चित्र है जो स्थिर मकड़ जाल को दिखाता है, दूसरा चित्र है अस्थिर मकड़ जाल को दिखाता है। पहले चित्र में आप देख रहे हैं एक बार संतुलन बिगड़ रहा है, बिगड़ जाता है तो पुनः संतुलन की तरफ लौटते हुए एक समय आता है जब वो पुनः पूर्व संतुलन के बिंदु पर आ जाता है। लेकिन दूसरे चित्र में जब हम देखते हैं कि एक बार संतुलन बिगड़ा तो वो निरंतर बढ़ता ही जाता है, वो गैप बढ़ता ही जाता है और आगे से आगे वो एक जाले की तरह नजर आ रहा है और संतुलन की दूसरी दिशा में बढ़ता रहता है। चित्र में एक्स अक्ष पर, दोनों ही चित्रों में एक्स एक्सिस पर वस्तु की मांग व पूर्ति ली गई है, अर्थात मात्रा ली गई है, और वाई अक्ष पर कीमत ली गई है। दोनों ही चित्रों में डी डी डिमांड कर्व है, वस्तु की मांग वक्र है, और एस एस सप्लाई का वक्र है, सप्लाई कर्व है, जो कि वस्तु की पूर्ति वक्र को दर्शाता है। पहले चित्र में जहां पर मांग और पूर्ति एक दूसरे को काटते हैं वो ई बिंदु है, जो कि पहले भी हम पढ़ चुके हैं, जहां से क्यू बिंदु वस्तु की मांग और पूर्ति का अर्थात मात्रा का निर्धारित होता है, तो पी कीमत निर्धारित होती है। लेकिन किन्हीं कारणों से यह संतुलन बिगड़ जाता है और क्यू से Q1 पर आ जाता है, अर्थात इस बिंदु पर किसी भी कारण से, चाहे वो जनसंख्या की वृद्धि के कारण हो, अचानक मांग बढ़ जाती है और मांग बढ़ जाती है तो मांग बढ़ जाने से उतनी सप्लाई नहीं होती है और कीमत अधिक हो जाती है, जो कि P से P1 के बढ़कर P1 हो जाती है। लेकिन इतनी बढ़ी हुई कीमत पर उपभोक्ता इस वस्तु को नहीं खरीदते हैं और दूसरी तरफ इतनी बढ़ी हुई कीमत पर उत्पादक प्रेरित होकर वस्तु की सप्लाई बढ़ा देते हैं S2 तक। तो ये जो गैप है वो गैप बढ़ जाता है। ये गैप बढ़ने से अचानक मांग में कमी आती है तो दूसरी तरफ सप्लाई अधिक हो जाती है। तो ये जो गैप होता है, इस गैप के कारण कीमत गिरकर P2 हो जाती है। जो P2 होने पर मांग अचानक बढ़ती है, लेकिन P2 पर उत्पादक उतनी मात्रा में पूर्ति देने के लिए तैयार नहीं होता है, यह S3 के आसपास चली जाती है। और इसी तरह से ये असंतुलन चलता रहता है। लेकिन यह असंतुलन इस प्रकार से होता है कि अगले स्तर पर कीमत में गिरावट आती है, सप्लाई कीमत में वापस गिरावट आती है, फिर से वापस बढ़ती है, फिर से गिरावट आती है, फिर से वापस बढ़ती है। तो इस प्रकार से एक बार सप्लाई अधिक हो जाती है, एक बार मांग अधिक होती है, फिर सप्लाई अधिक होती है। इस प्रकार से यह क्रम चलता रहता है और पुनः ई बिंदु पर संतुलन, दीर्घकाल में ई बिंदु पर संतुलन की स्थिति बन जाती है। लेकिन दूसरे चित्र में एक बार संतुलन बिगड़ता है, जिसमें P से P1 हो जाती है कीमत, जिसकी वजह से उत्पादक लालच में आकर लाल पूर्ति बढ़ाता है तो कीमत पुनः गिर जाती है, फिर से वापस पूर्ति गिरती है, फिर से वापस कीमत के गिरने पर मांग बढ़ जाती है और इस तरह से ये क्रम चलता रहता है और मांग और पूर्ति में इस तरह का असंतुलन कंटिन्यू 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 चलता रहता है और अस्थिरता बनी रहती है और अस्थिर मकड़ जाल जैसा हमें इस चित्र में भी नजर आ रहा है। अब हम चलते हैं प्रावैगिक के दूसरा रूप, जो कि समष्टिगत प्रावैगिक आर्थिक विश्लेषण है। समष्टिगत आर्थिक चरों अथवा समग्र अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में होने वाले परिवर्तन, परिवर्तन की गति तथा परिवर्तन की प्रक्रिया का विश्लेषण ही समष्टिगत आर्थिक प्रावैगिक विश्लेषण है। इसके अंतर्गत समय तत्व का बहुत महत्व है, जैसा हमने पहले भी देखा। राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय उपभोग, राष्ट्रीय निवेश में निश्चित समयावधि में होने वाले परिवर्तनों की प्रक्रिया को हम इस चित्र के द्वारा भी समझ सकते हैं। चित्र में जैसा हमने पहले देखा था, कि एक्स अक्ष पर हमने राष्ट्रीय आय को लिया है और वाई अक्ष को, अक्ष पर हमने उपभोग विनियोग व्यय को लिया है। इस चित्र में हमने सी रेखा नहीं खींची है क्योंकि ये हम पहले समझ चुके हैं, खींच भी सकते हैं, बना भी सकते हैं और नहीं भी बनाए तो कोई बात नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे प्रावेगिक को समझना चाहते हैं, इसलिए जो चीज़ समझ में आ चुकी है हम उससे आगे बढ़ते हैं। सी प्लस आई पहली रेखा है और दूसरी रेखा है C plus I plus delta I, और 45 डिग्री की वही रेखा y is equal to C plus I plus delta I, अर्थात ये दोनों ही रेखाएँ सी प्लस आई और y is equal C plus I plus delta I, ये ई बिंदु पर पहले संतुलन में होते हैं, वहाँ पे y zero राष्ट्रीय आय होती है, लेकिन निवेश में वृद्धि किए जाने पर यह ई वन बिंदु पर आ जाती है, अर्थात संतुलन जो होता है वो C plus I plus delta I और y is equal to C plus I plus delta I के एक दूसरे के क्रॉस करने पर या एक दूसरे के बराबर होने पर ई से ई वन बिंदु पर संतुलन चला जाता है। और इसमें जो वृद्धि होती है वाई जीरो से वाई टी तक, जो कि राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है, इसको हम डेल्टा वाई से दिखा सकते हैं। लेकिन ये जो ई से ई वन पे गया है, ये जब हम इसको केवल दो समय बिंदुओं पर देखते हैं तब तो वो संतुलन अवस्था स्थितिक हो जाती है, लेकिन हम ई ई से ई वन तक निरंतर क्रम को देखते हैं, समय अवधि को देखते हैं, तो यह प्रावेगिक हो जाता है, जो कि इस तरह से हम देख सकते हैं कि इस रेख ई वन के बिंदु को जब हम C plus आई से C plus I plus delta I तक खींचते हैं, उसके बाद जब हम इस रेखा को C Y is equal to C plus I plus delta I तक ले जाते हैं, फिर से वापस इसको ऊपर की रेखा से मिलाते हैं, तो इस तरह से ये एक क्रम चलता है, अर्थात ये निरंतर और क्रमिक रूप से चलता हुआ ई से ई वन तक पहुँचा है, सीधा नहीं पहुँचा है। अर्थात हम समय बिंदुओं के बजाय समय अवधि की बात करते हैं और यही समष्टिगत प्रावेगिक आर्थिक विश्लेषण है। इन बिंदुओं को जब हम मिलाते हैं तो ये L M N O P जो कि चित्र में दिखाया गया है, यही हमारा प्रावेगिक विश्लेषण है। और इस प्रकार से आज हमने इस व्याख्यान में अर्थशास्त्र की अध्ययन पद्धतियों के अंतर्गत स्थैतिक और प्रावेगिक पद्धतियों का विश्लेषण भली भांति समझा। धन्यवाद।